वेलकम टू रून बीटियेश वैसे ये खुश्बू किस चीज की आ रही है ये हम कहाँ पे है ये वो चीज है जिसमें कोरिया की जान बसती है किस सारा सामान देखकर तो ऐसा लग रहा है जैसे आज हम किमची बनाने वाले है सुनिए क्या मैंने सही कहा तो आज होने वाला है सभी मेंबर्स के बीच में किमची कामपुटेशन और सभी मेंबर्स को तीन टीम में डिवाइड किया जाएगा तो तीनों टीम अलग अलग तरह के किमची बनाएंगे तो चलिए देखते हैं कौन से टीम सबसे अच्छी किमची बना पाती है तो आज होने सभी अलग अलग तरह के किमची बनाएंगे वे तुम तो अपने शाहर की फेमज किमची क्यों नहीं बना लेते हाँ हमारे वाह किमची अलग तरह के से बनाते है तो चमेनी तुमारे वाह कैसे किमची बनाते है सुनिये क्या मैं अपनी ममी से पूछ सकता हूँ हाँ बिल्कुल आपको हेल्प के लिए एक मिरिट का टाइम दिया जाएगा चलो ये तो बहुत अच्छी बात है तो चलिए अब वक्त है टेम रिसाइड करने का तो चलो देखते हैं किसका पार्टनर कौन होता है क्या कोई कार्ट को चेंज करना चाहता है नहीं जिसके पास जो है वही रहने दो चलो सबी एके करके खोलते है जंगो के तुम क्या कर ले हो मुझे मेरा कार्ट वापिस तुमें चेंज करना नहीं चाहता जिमिन लाओ हम भी चेंज करते है अरे हाँ पर एक कर तो दो मुझे है तो चलो सबी एक साथ ओपन करते है वान टू थ्री ओ इनमें तो अलद अलद किमची के नाम है जिन के नाम सेन हुए वो पार्टनर अच्छा बताओ गोवी किमची किस किस के पास है तो हम तीनों आज बनाने वाले हैं गोवी किमची जी होग तो मैं और जिमिन बनाने वाले हैं पहरी लाले इस किमची तो चलो देखते हैं आज शुगा और जिमिन मिलकर क्या कमाल करते हैं पता है मैं किमची त्राइट्राइस बहुत अच्छे बनाता हूँ और हमारे पास चिन है इसलिए हमें चिनता करने की कोई जरूरत नहीं है पता है मैं तो 5 साल पहले से किमची बिनाना जानता हूँ क्या करूँ मैंने तो इस किमची का कभी नाम भी नहीं सुना तो चलिए अब बुलाते हैं कुरियन फूड की मास्टर को जो आपको आज इस काम में हेल्प करेगी हेलो रन बीदियस ना आपका स्वाज़त है शुक्रिया तो चलिए अब जल्दी से पताएं आज क्या होने वाला है तो आप सभी को किमची के जैसे पी दी जाएगी और अगर आपको कोई मदद चाहिए तो आप इनसे ले सकते हैं तो चलिए फिर मिलकर क्यमची बनाते हैं देखो हम में से कोई एक पहले मूली का काम करेगा और मैं हिन पत्यों का काम देखूँगा मुझे इन्हें 3 सेंटेमेटर की साइज में काटना है अच्छा 3 सेंटेमेटर तो इतना होता है ना देखो ये होता है 10 सेंटेमेटर और देखो इतना होता है 20 सेंटेमेटर अरे तुम तो सिदा 20 सेंटेमेटर पर ही पहुँच गए अब इसमें से 3 सेंटेमेटर निकाल कर दिखाओ सुनो ये प्लास्टिक लास इतने लंबी कप से आने लगी ये तो बहुत अच्छी बात है अच्छा सुनो हम बॉयल बॉक बना रहे हैं ना तो उसके लिए मैं पाने गरम करतू नहीं जी होप अभी नहीं उससे बनने में जादा समय नहीं लगता मुझे लगता है अगर आप बॉयल बॉक बनाना चाहते हैं तो आपको अभी सही शुरू करना चाहिए देखा मैंने कहा था ना मैं तुम से तीन साल पहले इस दुनिया में आया हूँ मुझे सब पता है हेलो गाइस तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी के साथ शेयर कहना चाहती हूँ एक बहुत ही ब्यूटिफुल सा प्रोड़क्ट तो यह है फॉसिल की एच जेनरेशन डामन एडिशन स्मार्ट वाच तो इस वाच में हमें मिल जाते हैं दो तरह के स्ट्र तो इस वाच में हमें फुल एचिटिक डिस्प्लेय मिल जाता है और इसका टश रिस्पॉंस भी काफी स्मूथ है और जैसा कि यह स्मार्ट वाच है तो इसे आप इजी लिए अपने फोन के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं इसके अलावा इस वाच में आपको बहुत से कर सकते हैं तो इस पेज की सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आप इनका कोई भी प्रोड़क लेना चाह रहे हैं और अगर उस प्रोड़क के रिगार्डिंग आपके मन में कोई भी डाउट है तो आप इनको बहुत ही इसीली वाट्सेप या फिर इंस्टाग्राम पे करना चाहते हैं तो वह भी अवैलेबल है थैंक यूँ है लो ममी हां बोलो सुनिये ममी अभी हम लेंड़ी के शूट कर रहे हैं और हमें परिलाले स्किम्ची बनानी है तो क्या इसे अजार की तरीके से बनाना है हां बनेगा तो वैसे ही शुगा आपको इसे थोड़ा थोड करना एक बार में पूरा चलता निकालना है ओ ये करना तो बहुत ही मज़िदार होगा पीचर जरा आप बता देंगी इस प्यास को कैसे काटना है तो आपको पहले इस दल से आधा प्यास काटना है और फिर थोड़ा थोड़ा करके पूरा काटना है ओ ये करना तो बहुत आस आरम नहीं, तुम्हें इसे इस तरह से काटना चाहिए इस स्मूली को छीलना तो बहुत ही मुश्किल काम है जुमिन मुझे लगता है तुम्हारा सारा समय तुसे प्रसे पे जानने में ही निकल जाएगा जिमकुक अगर इस स्मूली को हम हार्ट शेप में काटे तो चलिए ठीक है मुझे समझ गया आपका बहुत पहुत शुक्रिया वी अभी तुम कुछ नहीं कर रहे ना तो चलो इन नमक वाले पत्रियों को काट लो बताओ कैसे करना है अच्छा ऐसा करो तुम रहने दो तुम गाना ही गाओ ओ वाओ क्या ये हमारा बेग्राउंड म्यूजिक है वी डांस करना बन करो मेरा हाथ में चाकू है अगर तुम मुझे टकराए तो मुझे लग जाएगी चलो ठीक है आप सभी किमची बनाने में काफी महनत कर देए हैं आप सभी किमची बहुत अच्छी बनेगी हमें थोड़ी जादा किमची बनाने होंगी ताकि स्टाफ मेंबर्स भी खापाए देखो ये करना तो बहुत मज़दार है और ये मूले दिखने में भी कितनी अच्छी लग रही है ना जिन तुम इतने बड़े होकर क्या ये पहली बार कर रहे हो सुनो आप दोनों जल्द से किमची बना लो इसे टेकुरिट करने का काम मैं करूगा चलो ठीक है तब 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 तुम बहुत सारे अच्छी अच्छी प्लेट्स निकाल लो शुगा तुम अभी ते किसा झील ही रहे हो हाँ जमें सपाइस से चीलना सबसे जरूरी काम है निकिन जेहूं मैं तो तुमसे बात कर ही नहीं रहा मैं भी नहीं अपनुप